कैमरा रोलिंग, लेट्स स्टार्ट के सुनेंगे दोस्तों, जो आपको सुनके, हम लोग को सुनके, जरूर बोन चिलिंग और स्पाइन चिलिंग मैसूस होगा दोस्तों, तो दोस्तों, क्या हम लोग इस वीडियो ट्रिप को शुरू करें, और क्या हम लोग इस स्टोरी को सुनें, जिससे हम लोग को बोन और spine chilling महिशूस हो दोस्तों की school कहा है मुझे ये तो मालुम नहीं दोस्तों पर दोस्तों मैं आप लोग को guarantee देती हूं की ये stories सुनके ये video trip करके हम लोग को ज़रूर bone chilling और spine chilling महिशूस होगा दोस्तों तो दोस्तों चलिए हम लोग एक साथ इस वीडियो ट्रिप को शुरू करते और इस स्कूल का कहानी सुनते हैं तो दोस्तो एक स्कूल था एक गाउ में एक स्कूल था दोस्तो और दोस्तो आप लोगों को पता है उस स्कूल का एक राज था जो सिर्फ उस स्कूल के प्रिंसिपल को ही पता था दोस्तों और वो राज क्या था दोस्तों ये प्रिंसिपल किसी को नहीं बताता था क्योंकि ये राज ऐसा राज था दोस्तो स्कूल के बारे में जो जो दोस्तो ये प्रिंसिपल यदि ये राज किसी भी स्कूल के टीचर को बता देता दोस्तो किसी स्कूल के किसी भी अध्यापका को या अध्यापक को या टीचर को बता देता दोस्तो तो वो स्कूल का च्छोड़ के चले जाता दोस्तों ये राज को ऐसा रास था दोश्टों जिसको के स्कूल के प्रिंसिपल किसी को नहीं बताता था तो दोस्तों मैं आपको स्कूल का थोड़ा सा description दे रहेती हूं दोस्तों दोस्तों के छोटा सा स्कूल था जो गाओं में था और एक सामने में इस स्कूल के ठीक सामने में एक नारियल का पेर था और थोड़े दूर में एक ट्रेन स्टेशन था एक रेलवे स्टेशन था दोस्तों तो ये कुछ स्कूल का ऐसा डिस्कृप्शन था इस स्कूल का कुछ ऐसा डिस्कृप्शन है दोस् तो दोस्तो एक दंड क्या हुआ इस स्कूल में ये स्कूल में जे उस स्कूल में रास था और ये प्रिंसिपल किसी को इस रास के बारे में नहीं बताना चाता था दोस्तो तो क्या हुआ इस स्कूल में एक दिन एक नया टीचर आया पढ़ाने के लिए दोस्तो इस स्कूल में एक नय टीचर का नौकरी लगा दोस्तों और इस प्रिंसिपल में इस टीचर को भी इस राज के बारे में कुछ नहीं बताया तो दोस्तों ये स्कूल का जो नया टीचर था ये टीचर हेड़ पॉर्टर में एक कमरा लेके उधर में रहने लगा और दोस्तों तो यही वो टीचर पढ़ाने लगा बहुत सारे स्टूडेंस को पढ़ाने लगा दोस्तों ठीक है तो यही था नौर्मल रुटीन स्कूल का दोस्तो आप लोगों पता है दोस्तो एक दिन क्या हुआ रात का टाइम था दोस्तो और ये सब स्कूल के सारे टीचर्स एक शादी घर में गय हुए थे एक पास के गाउं में एक शादी था तो उस शादी में वो गय हुए थे दोस्तो और दोस्तो ये जो नया टीचर था इसको भी invite था उस शादी में ये भी कहे थे उस शादी में तो दोस्तो ये उस शादी से थोड़े जल्दी ही वापस आ गये टीचर's headquarters में तो टीचर's headquarters थोड़ा जल्दी ये नया टीचर वापस आ गये दोस्तो आप लोगों को पता है जब ये टीचर वापस आए तब जब ये टीचर वापस आए दोस्तो दोस्तो तो शादी से जब ये टीचर वापस आए दोस्तो तब आप लोगों को पता है दोस्तो ये सीधा शा सीधा चले गए यह teacher's hostel में और उधर में ही रहने लगे उधर में थोड़ सा रेस्क लेने लगे दोस्तों तो आप लोगों को पता है धोस्तों थोड़े देर के बाद आधी रात को दोस्तों आप लोगों को पता है क्या हुआ इस teacher को वो जो नारियल का पेर था वहां से एक नारियल गिरने का आवाज हुआ थोड़ा सा हवा चल रहा था तो नारियल गिरा तो ये तो काफी नॉर्मल बात है दोस्तों कि हवा चल रहा है तो एक नारियल गिर गिया ये काफी common बात है दोस्तों आप लोगों को पता है थोड़े देर के बाद क्या हुआ आप लोगों को पता है दोस्तों थोड़े देर के बाद क्या हुआ थोड़े देर के बाद आप लोगों को पता है दोस्तों इस टीचर को क्या सुनाई दिया हवा तब तक रुप चुका था दोस्तों तो दो दोस्तो नारियल गिरने के साथ साथ इस नए टीचर को और एक आवाज सुनाई दिया दोस्तो कि स्कूल के अंदर से कोई टेबल खीच रहा है चैर खीच रहा है टेबल खीच रहा है चैर खीच रहा है कोई क्लासरूम में ऊपर के किसी क्लासरूम में कोई तब तब तो वो रा नॉमली क्लास नहीं होता है दोस्तों स्कूल में तो दोस्तों ये टीचर को सड़नली इन देड़ ओफ दे नाइट आइट आइमीन दोस्तों दो बजे तीन बजे करीब सुनाई दिया और दोस्तों हम लोगों ये तो पता है कि 3 a.m. को देविल्स आर भी बोला जाता है दोस्त तो वही टाइम में इस नहीं टीचर को सुनाई दिया कि कोई उपर के क्लासरोम में कोई टेबल खीच रहा है चैर खीच रहा है तो दोस्तों ये जो नहीं टीचर थे दोस्तों ये चले गए देखने के लिए कि कौन खीच रहा है ऐसे टेबल चयर ये थोड़े और के बार निकले दोस्तों अपने रूम से और अपने बून से निकले दोस्तों कोई कोई पच्छा कोई स्टूडेंट क्लास के अंदर में घुद गया है कि कोई नहीं है और क्लास के अंदर में घुद गया और बन्माशी कर रहा है और उस ने टीचर को ड़ाने का कोशिश कर रहा है तो दोस्तों ये नए टीचर वही देखने के लिए गय थे दोस्तों तो दोस्तों इस टीचर को कंटिनूसली ये आवाज आ रहा था दोस्तों कि कोई चैर खीच रहा है टेबल खीच रहा है चैर खीच रहा है टेबल खीच रहा है तो दोस्तों ये तो हुआ रात का बात और ऐसे करके ही रात बीत गया दोस्तों तो दोस्तों ऐसे ही यही आवा सुनते सुनते ये टीचर ने टीचर सो गया है और ऐसे ही रात बीत गया दोस्तों दोस्तों सुभे को आप लोगों को पता है क्या हुआ सुभे को दोस्तों सुभएको दोस्तो आप अपलों को क्या हुआ सुभएको यह नय टीचर जैसे हैं पुम्हे को सुभएक आए इनहीं नय टीचर भाग के उस नय प्रिंश पुर ने कंगे कि आप लोग को आपको पता है सुअर रात को क्या हुआ मेरे साथ रात को ये टीचर ने नए टीचर ने बताया कि कैसे उन्होंने रात को स्कूल में वो टेबल चैर खीचने वाला एक क्लास से जो यूज नहीं होता था वो क्लास कभी भी यूज नहीं होता था उस क्लास के अंदर से कैसे टेबल खीचने का और चैर खीचन ये बात सुनके दोस्तो प्रिंसिपल जी का प्रिंसिपल का होश उड़ गया दोस्तो और उनके तो जैसे उनको साप ही सुन गया था दोस्तो दोस्तो साप सुन गया का मतलब ये होता है कि उनको बहुत ही जादा ड़ लग गया दोस्तो और उनको वो जो राज वो छुपा के बैठे थे दोस्तो उस क्लास के बारे में वो उनके जहन में आ गया दोस्तो और फिर भी उन्हों ने इस teacher को कुछ नहीं बताया दोस्तों आप लोग को पता है ये वाला incident इस teacher के साथ फिर से हुआ था एक रात को और ये दोस्तों तो फिर ये नए teacher फिर से ये principal को बात बता है और दोस्तों आप लोग को पता है तब इस principal ने सारे teachers को उस बंद classroom का राज finally बताया दोस्तों क्या आप लोग जानना चाहते है कि उस classroom का राज क्या था दोस्तों तो ये principal ने जो बताया उसको सुनके सारे teachers के होश उड़ गया है दोस्तों तो दोस्तों इस principal ने ये बताया कि बहुत साल पहले जब ये school नया नया बना था जब ये school नया नया बना था दोस्तों तब इस school में एक बहुत ही होश्यार बच्चा था दोस्तों और किसी कारण से वो पढ़ाई के pressure को बरदाश नहीं कर सका दोस्तों और उसने जो बंद classroom था उसमें जाके उसमें अपना जान ले लिया दोस्तों और उसी बच्चे ने जान लेने के पहले table chair खीचा था दोस्तों और इस incident के बाद उस classroom को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया दोस्तों तो ये था दोस्तों उस classroom का उस school का राज जो ये principal कभी भी किसी को नहीं बताना चाहते थे दोस्तों और ये सुनके दोस्तों उस school के सारे teachers का होश उड़ गया दोस्तों तो ये था दोस्तों उस school का राज और दोस्तों और दोस्तों उसके बाद आप लोगो पता है क्या हुआ उसके बाद इस स्कूल के सारे टीचर्स उस स्कूल को छोड़के चले गए कहीं और पढ़ाने के लिए और इस स्कूल को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया दोस्तों तो दोस्तों ये था आज का वीडियो ट्रिप दोस्तों जो हम लोग ने सुनके I hope दोस्तों ये सुनके हम लोग को जरूर बोन चले और स्पाइन चले तो लगाई होगा दोस्तों और दोस्तों यदि हम लोग और भी ऐसे वीडियो ट्रिप्स में जाना जाते हैं दोस्तों तो ह Thank you for commenting my friend. ऐसे ही motivate करते रहिएगा दोस्तों कमेंट करके I love you all दोस्तों. आप लोग मेरे second family जैसे हो दोस्तों. और मैं भी आपकी दोस्त हूँ दोस्तों. तो दोस्तों हमारे चानल Ghosts and Shadows को जल्दी से जाके subscribe कर दीजिए. लाइक, शेर, कमेंट भी कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा देख लीजिएगा दोस्तों. I love you all दोस्तों. आप लोग मेरे second family जैसे हैं. मैं आप लोग के बिना नहीं रह सकती दोस्तों. और मैं आप लोग से वादा करती हूँ दोस्तों कि हम लोग फिर से एक ऐसे ही वीडियो ट्रिप में जल्दी से जाएंगे. तब तक दोस्तों आप लोग हमारे चानल Ghosts and Shadows को जल्दी से जाके subscribe कर दीजिए. लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा देख लीजिएगा दोस्तों. I love you all. Thank you दोस्तों. I love you all. Enjoy your weekend. और जल्दी से जाके subscribe कर दीजिएगा दोस्तों ताकि हम लोग और भी ऐसे वीडियो ट्रिप्स में जा सके. Thank you दोस्तों. Love you all. Enjoy your weekend.